ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें ध्यान से सुनें। नंबर एक, चेहरे के तिल को साफ करने के लिए नारियल तेल लगाएं। ये उपाय कुछ दिन नियमित रूप से दोहराने से तिल हल्के होने लगेंगे और धीरे धीरे गायब हो जाएंगे। चेहरे से अनचाहे तिलों को हटाने के लिए बेकिंग सोडा और कैस्टर ऑयल का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर दो, दर्द और बॉडी पेन को दूर करने के लिए हल्दी को दूध में उबालकर पीना एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन है, क्योंकि दूध प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत है जो घाव को भरने में मदद करता है और हल्दी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो मांसपेशियों में सूजन और जलन में राहत दिलाती है। हल्दी में करक्यूमिन भी होता है जो कि एक स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट है जो इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करता है। नंबर तीन, पेट दर्द दूर करने के लिए नींबू के रस में सेंधा नमक डालकर पिएं। नेचुरल मिनरल से भरपूर सेंधा नमक नमक का सबसे शुद्ध रूप है और ये सफ़ेद नमक से कई गुना बेहतर होता है। ये एक पाचन को बेहतर बनाने में मदद करता है। ऐसे में सेंधा नमक को नींबू के रस के साथ मिलाकर पीने से गैस की समस्या दूर होती है, डकार आती है और गैस पास करने में मदद मिलती है। साथ ही अगर ब्लोटिंग यानी कि पेट फूलने की समस्या है तो वो भी इस नुस्खे से दूर हो जाती है। नंबर चार, अगर आप काले होठों की समस्या से परेशान हैं तो बाजार में मिलने वाले प्रोडक्ट की जगह घर में मौजूद चीज़ों का इस्तेमाल करें। जी हाँ, मक्खन में थोड़ा सा केसर मिलाकर रोज़ाना लगाने से काले होठ भी गुलाबी होने लगते हैं। इसके अलावा नाभि में तेल लगाने से भी आप काले होठों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही इसे लगाने से फटे होठों की समस्या भी ठीक हो जाती है। नंबर पाँच, गैस की समस्या होने पे कुछ समझ नहीं आता। कई बार तो गैस इतनी भयंकर बनती है कि सर पर चढ़ती है। इससे तुरंत राहत पाने के लिए आपको दवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि इससे गैस से छुटकारा तो मिल जाता है, लेकिन gharelu nuskhe से आप तुरंत राहत पाने के लिए इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए लहसुन की दो कलियों को छीलकर शुद्ध देसी घी के साथ चबाकर खाएं, तुरंत आराम होगा। नंबर छः, पका हुआ अमरूद खाने से शरीर में हेमोग्लोबिन की कमी नहीं होती है। इससे पेट भी साफ रहता है और जिससे कब्ज नहीं होता है। नंबर सात, घुटनों में दर्द रहता है तो लहसुन के तेल में थोड़ी सी अजवाइन और हींग डालकर घुटनों पर लगाने से दर्द ठीक हो जाता है। नंबर आठ, अगर आप मोटापा कम करना चाहते हैं तो हरी मिर्च और शिमला मिर्च का सेवन करें। नंबर नौ, अगर आपका पेट ज़्यादा बढ़ रहा है तो लहसुन के रस से पेट की मालिश करें, इससे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाएगा। नंबर दस, खाना खाने के तुरंत बाद नहाना शरीर के लिए नुकसानदायक होता है, ये आपको बीमार कर सकता है, इसलिए खाने के एक घंटे के बाद ही नहाएं। नंबर ग्यारह, अगर आपके पेट पर चर्बी ज़्यादा जम रही है तो सुबह खाली पेट मेथी या सौंफ के डिटॉक्स ड्रिंक पिएं। इससे मेटाबॉलिज्म में बूस्ट होता है और एक्स्ट्रा चर्बी कम होती है। नंबर बारह, महंगे महंगे फेस वॉश भी इस उपटन के सामने फेल हैं। आप बाजार में बिकने वाले महंगे फेस वॉश की जगह चंदन पाउडर से मुंह धोएं। इससे आपकी स्किन को कई फायदे मिलते हैं। स्किन पर चंदन लगाने से रैशेस, कील, मुहासे, रेडनेस आदि से छुटकारा मिल सकता है। इसके अलावा इससे एरोमेटिक और औषधीय गुण होते हैं जो आपके चेहरे को ठंडा रखते हैं। चंदन में एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो स्किन प्रॉब्लम की छुट्टी करते हैं। साथ ही चंदन के इस्तेमाल से स्किन ग्लोइंग और मुलायम बनती है। नंबर तेरह, जो औरतें अक्सर थकावट महसूस करती हैं उनको दूध में छुहारे उबालकर खानी चाहिए और दूध पीना चाहिए। नंबर चौदह, नाभि में तेल डालने से चेहरा सुंदर और बाल भी चमकदार बनते हैं। नंबर पंद्रह, रोजाना प्याज खाने से शरीर में खून बनता है। नंबर सोलह, महिलाओं में तनाव और नींद की कमी से उनका मोटापा तेजी से बढ़ता है। नंबर सत्रह, खाना खाने के बाद थोड़ा जीरा पीसकर खाने से पाचन तंत्र मजबूत रहता है। नंबर अठारह, औरतें स्किन टैनिंग दूर करने के लिए एक चम्मच टमाटर का रस, एक चम्मच दही लें। टमाटर और दही को एक साथ फेंट कर इसका पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को अपने चेहरे पे लगा लें। करीब 25 से 30 मिनट बाद इसे धो लें। कमाल का परिणाम मिलेगा। नंबर उन्नीस, अगर आपको शुगर बढ़ने की बीमारी है तो सुबह सुबह खाली पेट करेले का जूस पिएं। जूस बनाने से पहले करेले के बीज निकाल दें। जूस निकलने के बाद उसमें थोड़ा सा पानी मिलाएं और फिर पिएं। इस उपाय को दो महीने तक लगातार करें, आपका शुगर कंट्रोल में आ जाएगा। नंबर बीस, उम्र बढ़ने के साथ ही चेहरे पे झुर्रियां आने लगती हैं। ऐसे में दही में गुलाब का अर्क मिलाकर चेहरे पे लगाएं। इससे आपके चेहरे की झुर्रियां कम हो जाएंगी। नंबर इक्कीस, आयरन की कमी को दूर करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लोहे की कढ़ाई में बनाएं, जिससे आयरन की कमी नहीं होगी। नंबर बाईस, हाथ पैर कोमल और गोरा बनाने के लिए एक चम्मच चीनी, एक चम्मच ऑलिव ऑयल और एक चम्मच नींबू का रस मिलाकर हाथ और पैरों पर मलें। इससे 10 मिनट के बाद धो लें। इससे आपके हाथ और कोमल और गोरे हो जाएंगे। नंबर तेईस, छोटे बच्चों को अक्सर उल्टी, दस्त, गैस और पेट दर्द जैसी समस्याएं होती रहती हैं। इन समस्याओं को दूर करने के लिए बच्चों को इलायची वाला दूध दें। नंबर चौबीस, अगर आपको पेशाब में जलन हो रही है तो तुलसी के पत्ते चबाएं, इससे आपको आराम मिलेगा। नंबर पच्चीस, हफ्ते में दो दिन गर्म पानी में एलोवेरा डालकर स्टीम लेने से चेहरा निखर जाता है। नंबर छब्बीस, कम सुनाई देने लगे तो थोड़े से जीरे को दूध के साथ फांक लें, इससे कम सुनाई देने का रोग जल्द ही ठीक हो जाता है। नंबर सत्ताईस, सुबह सुबह खाली पेट दही खाने से शरीर में नया खून बनता है। नंबर अट्ठाईस, आलू की पैटी या टिक्की बनाने के लिए आलू को अच्छी तरह उबालकर रेफ्रिजरेटर में ठंडा कर लें। इससे टिक्की गलेगी नहीं और अच्छी बनेगी। नंबर उनतीस, बाजरे या ज्वार में गर्म पानी डालकर आटा गूंधें, इससे रोटियां नरम बनेगी। नंबर तीस, अदरक लहसुन को ग्राइंड करते समय उसमें थोड़ा सा तेल व नमक डाल दें और फिर स्टोर करें, इससे वो लंबे समय तक फ्रेश रहेगा। नंबर इकतीस, गुलाब जामुन बनाने के लिए डो बनाते समय उसमें दूध मिलाएं, इससे गुलाब जामुन नरम बनेंगे। नंबर बत्तीस, चिकन को मैरिनेट करते समय उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिलाएं, इससे चिली चिकन सॉफ्ट बनेगा। नंबर तैंतीस, बूंदी का रायता बनाते समय उसमें नमक और मसाला मिली हुई दही में डायरेक्ट डालें, इससे रायता टेस्टी बनेगा। नंबर चौंतीस, पूरियों को बेल कर तलने से पहले 10 मिनट के लिए फ्रीज में रख दें, इससे वो फ्राई करते समय ज़्यादा तेल नहीं सोखेंगे। नंबर पैंतीस, मूंग दाल के चीले बनाते समय उसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला लें, इससे चीले कुरकुरे बनेंगे। नंबर छत्तीस, ग्रेवी वाली डिश बनाते समय उसमें टमाटर ज़रूर डालें, इससे सब्जी की ग्रेवी टेस्टी और स्मूथ बनेगी। नंबर सैंतीस, दही जमाते समय दूध में छोटा सा नारियल का टुकड़ा डाल दें, इससे दही दो से तीन दिन तक ताज़ा रहेगी। नंबर अड़तीस, ग्रेवी वाली दाल सब्जी में नमक ज़्यादा हो जाए तो उसमें सूखी ब्रेड का चूरा या बेसन भूनकर डाल दें, ग्रेवी भी गाढ़ी होगी और सब्जी का स्वाद भी बढ़ेगा। नंबर उनचालीस, मिर्च के अचार में थोड़ी सी हींग डाल दें, इससे मिर्च का अचार ख़राब नहीं होगा। नंबर चालीस, पकौड़े बनाते समय उसके घोल में एक चुटकी अरारोट और थोड़ा सा गरम तेल मिला लें, इससे पकौड़े ज़्यादा कुरकुरे और स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर इकतालीस, हर्ब्स को डालते समय उसमें थोड़ा सा नमक छिड़क दें, इससे हर्ब्स इधर उधर नहीं फैलेगी। नंबर बयालीस, जब भी आप ऑमलेट पका रहे हो तब अंडे को फेंटें और कढ़ाई को हिलाएं, इससे ऑमलेट सही बनेगा। नंबर तैंतालीस, बेलन को चार से पाँच मिनट फ्रीज में रखने के बाद रोटियां बनाएं, इससे आटा बेलन पे नहीं चिपकेगा। नंबर चौवालीस, बारीक कटी सब्जियां पकाने से 50% तक कम किया जा सकता है ऑयल, इसलिए सब्जियों को जितना हो सके बारीक काटें। नंबर पैंतालीस, कीवी को दो हिस्सों में काटकर चम्मच से उसका पल्प निकालें, इससे वो आसानी से निकल जाएगा। तो इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर एक बार अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ये नियम अपनाएं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दें और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में इसे ज़रूर शेयर कर दें। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं शिरीन फातिमा एक और इसी तरह की न्यू और इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ फिर हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। तो बाय बाय फ्रेंड्स।